माफिया गीरी खत्म हो चुकी है, हम बिल्कुल मिट्टी में मिल चुके हैं, हमारा परिवार बरवाद हो गया, अब तुम मिट्टी में मिलने के बाद रगड़े जा रहे हैं मैं सरकार से कहना चाहूंगा कि आप मेरे घर की और बच्चों को परिशान करना बंद कर दिजे अतिक जिन औरतों को परिशान करने की बात कह रहा था, उमेश्पाल मॉर्डर केस में शाइस्टा पर 50,000 रुपय का इनाम है और वो फिलहाल फरार है वो अपने बेटे असत, पती अतीक और देवर अशरफ के जनाजे में भी शरीक नहीं है सवाल उठ रहे हैं, इतना सब कुछ होने के बाद भी शाइस्टा ने सरेंडर क्यों नहीं किया आज यही जानेंगे के शाइस्टा के डर की तीन बजहें क्या हैं, जिसकी वज़े से उसने अभी तक सरेंडर नहीं क्या वजह नमबर एक शाइस्टा को पुलिस पर बिल्कुल भी भरोसा नहीं है इसी साल 24 फरवरी को प्रयागराजे उमेश पाल की 7 सूटर्स ने गोली मार कर हत्या करती इसमें दो पुलिस कर्मी भी मारे जाते हैं 25 फरवरी को उमेश पाल की पत्नी एफाई अर्दर्ज कराती हैं इन में से 7 सूटर्स के लावा अतीक, पत्नी शाइस्ता, भाई, अश्रप, समेट कई अन्य लोगों को साजिश करता बता जाता है 27 फरवरी को पुलिस अर्वाज को एनकाउंटर में मार गिराती है 6 मार्ज को उमेश पाल को पहली बार गोली मारने वाला शूटर पुलिस एनकाउंटर में मारा गया 13 फरवरी को जहांसी में एस्टी अपने मुठवेड़ असद और गुलाम को मार गिराया 15 फरवरी को पुलिस कस्टेडी में अतिक और अशरफ की हत्या हो जाती है उमेश पाल हत्याकर्ण में शामिल जो लोग भी थे वो अब तक पुलिस के गिरत में आ हैं या वे मारे ही गया है ऐसे में शाइस्ता पुलिस पर भी भरोसा नहीं कर पा रही है पती अतिक और देवर अशरफ की हत्या के बाद परिवार में वही सबसे बड़ी सदस्य बची है ऐसे में चार बेटों को संभालने की भी जिम्मेदारी अब शाइस्ता पर ही है हो सकता कि इसी रिए शाइस्ता कोई खत्रा मोल नहीं लेना चाहती है यही वज़ा है कि साइस्ता बेटे असद और पती अतिक के जनाजे में भी शामिल नहीं अब वजह नमबर दो साइस्ता किसी शूटर के साथ है जो सरेंडर नहीं होने दे रहा है यह भी अपने आप में एक बड़ा सवाल है और बड़ी वजह निकलकर सामने आ रहे है उमेशपाल हत्याकंट में शामिल तीन शूटर अभी भी फरार है इन्मेंसे गुड़ू मुस्लिम, अर्मान और साबिर शामिल है वहें उमेशपाल हत्यकांट की साजिश में सामिल अतीक की पत्री फरार है पुलिस ने उस पर 50,000 रुपे का इनाम घोशित कर रखा है पुलिस तुत्रों के मुताबिक अतीक की पत्री शाहिस्ता परवीर शूटर गुड़ू मुसिलिम के साथ है ऐसे में संभावना जताई जा रही है कि शाहिस्ता शूटर गुड़ू मुसिलिम के दबाव की वजह से सरेंडर न कर पा रही है इसकी वजह भी साफ है शाहिस्ता अगर सरेंडर करती है तो उसके बाद गुड़ू मुसिलिम भी पकड़ा जाएगा ऐसे में शाती शूटर गुद्दू मुस्लिम कभी नहीं चाहेगा कि शाइस्ता इन परिस्थित्यों में सरेंडर करें वजह नमबर 3 शाइस्ता को अतिक के काले कारणामों की पूरी जान करें इसी साल यूपी के एडीजी लाइन ओर डार प्रशांद कुमार ने बताया था कि अतिक और उसके परिवार की 11,684 करोड रुपे के संपत्ती जब्त की जा चुकी है इडी ने बुधवार को प्रयागराज में माफिय अतिक अहमद और उसके करीबियों के 15 ठिकानों पर छापे मारी की थी इडी ने इस दोरान 84,668,000 रुपे कैश, 60,000,000 के गोल्ड डायमेंड जुएलरी, 2.85 करोड रुपे के कागजात जब्त किये थे अतिक के लखनों में बना 47,000,000 की कीमत के 5,900 वर्क फिट के मकान को भी जब्त कर लिया था अतिक की 100 विनामी संपत्यां भी जब्त की गई थे प्रयागराज के सदर में बना मकान भी जब्त कर लिया गया अतीक के बाद उसके सारे काले कारनामों की जानकारी उसकी पतनी शाहिस्ता को भी है अतीक के कई वील्डरों और बड़े बिजनसमेन से व्यापारी कृष्टे भी है इन लोगों ने अतीक के काले धन को अपनी कमपनियों में लगाया है संभावना जाता ही जरे कि ऐसे ही कुछ सफेद वे उस लोगों ने अपना राज खुलने के डर से अतीक की हत्या करवाई है ऐसे में शाहिस्ता को भी डर है कि वो इस वक्त अगर सेरेंडर करती है तो उसकी जान को भी खतरा हो सकता है सहे हम शाहिस्ता अभी सही समय का इंतजार कर रही है सुत्रों के मताविक पुलिस ग्रेट नोईडा, मेरठ, डिल्ली, उखला और पशिप बंगाल के ठिकानों पर शाहिस्ता पर्वीन की तलास कर रही है पुलिस ने साइस्ता परवीन को मदद करने के संदेह में 20 से अधिक लोगों की पहचान की है इन में से एक महिला डॉक्टर, साइस्ता के कई अने रिष्टेदार सामिन है इन सभी इलाकों में पुलिस जीरो इन किया हुआ है कि अगर यहाँ पर कोई भी शुराग पुलिस को मिलता है तो साइस्ता को गिरफतार कर सकते है इस पूरे घटना करम पर आपकी प्रत्क्रिया बहुत मतपुड होती है आप हमें कमेंट करके जरूर बताएं